Chanakya IAS Academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारत बांग्लादेश के बीच तीन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के बारे में जिनका हाल ही में उद्घाटन हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेशी पीएम शेख हसीना ने तीन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का वर्चुअली उद्घाटन हाल ही में किया है। इसमें भारत बांग्लादेश को जोड़ने वाली दो रेल परियोजनाएं Akhaura Agartala cross border rail link, Mongla port rail line और एक mega power plant Maitree super thermal power plant की यूनिट दो शामिल है। PM Modi ने वर्चुअल संबोधन में कहा है कि अखौरा अगरतला रेल लिंक भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों और बांग्लादेश के बीच पहला रेल लिंक है। इसका उद्घाटन भी ऐतिहासिक पल है। पिछले नौ सालों में हमने मिलकर काम किया है और वो कई दशकों में भी नहीं हुआ था। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री ने इस पर कहा है कि भारत बांग्लादेश के बीच तीनों प्रोजेक्ट्स का जॉइंट इनॉग्रेशन हमारी पक्की दोस्ती और सहयोग को दिखाता है। शेख हसीना ने दोनों देशों के बीच दोस्ती को मजबूत करने के लिए भारत के प्रधानमंत्री के कमिटमेंट की सराहना भी की। अब हम बात करेंगे तीनों डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के बारे में। Akhaura Agartala cross border rail link Bharat सरकार द्वारा बांग्लादेश को दी गई तीन सौ बानवे करोड़ रुपए की ग्रांट से बनाया गया है। यह 12.24 किलोमीटर लंबा है। बांग्लादेश में इसकी लंबाई 6.78 किलोमीटर है। वहीं भारत के त्रिपुरा में यह 5.46 किलोमीटर का है। खुलना मोंगला पोर्ट रेल लाइन परियोजना को भारत सरकार की रियायती कर्ज सुविधा के तहत लगभग 388 मिलियन अमेरिकी डॉलर से तैयार किया गया है। इस परियोजना में मोंगला बंदरगाह और खुलना में मौजूदा रेल नेटवर्क के बीच लगभग पैंसठ किलोमीटर ब्रॉड गेज रेल मार्ग का निर्माण शामिल है। इस परियोजना से बांग्लादेश का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह Mongla broad gauge railway network से भी जुड़ गया है। Maitree super thermal power project के लिए भारत ने बांग्लादेश को 1.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर का लोन दिया है। इसी लोन से तैयार किया गया है। यह 1320 मेगावाट का थर्मल पावर प्लांट बांग्लादेश के खुलना डिवीजन के रामपाल में बनाया गया है। दोनों देशों के प्रधानमंत्री ने सितंबर 2022 में इसकी पहली यूनिट का इनॉग्रेशन भी किया था। इससे पहले मार्च में भारत बांग्लादेश डीजल पाइपलाइन का उद्घाटन हुआ था। सात महीने पहले यानी मार्च 2023 में PM Modi और शेख हसीना ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भारत बांग्लादेश डीजल पाइपलाइन का उद्घाटन किया था। उस दौरान प्रधानमंत्री ने कहा था कि मुझे विश्वास है कि यह पाइपलाइन बांग्लादेश के विकास को और गति देगी, साथ ही दोनों देशों के बीच बढ़ती कनेक्टिविटी का उदाहरण भी बनेगी। कोरोना महामारी के दौरान हमें रेल नेटवर्क के जरिए बांग्लादेश को ऑक्सीजन और अन्य राहत का सामान भेजने में सुविधा रही थी। 130 किलोमीटर लंबी यह पाइपलाइन 377 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से बनकर तैयार हुई। यह भारत और बांग्लादेश के बीच सीमा पार पहली ऊर्जा पाइपलाइन है। इससे दोनों देशों में ऊर्जा सुरक्षा में सहयोग बढ़ा। भारत से पाइपलाइन के जरिए डीजल आयात करने के लिए 2017 में एक समझौता हुआ था। इसके बाद मार्च 2022 में इस पाइपलाइन को बनाने का काम शुरू किया गया। इस परियोजना को जून 2022 तक पूरा होना था, लेकिन कोरोना महामारी के चलते इसमें देरी हुई। शेख हसीना सितंबर 2022 में भारत के दौरे पर आई थी। उस दौरान उन्होंने कहा था कि भारत बांग्लादेश का टेस्टेड फ्रेंड यानी कि परखा हुआ दोस्त है। भारत और बांग्लादेश के बीच मतभेद हो सकते हैं, लेकिन उन्हें बातचीत के माध्यम से हल किया जाना चाहिए। अब हम बात करेंगे भारत और बांग्लादेश के आपसी संबंधों के बारे में। भारत बांग्लादेश दक्षिण एशियाई पड़ोसी देश है और आमतौर पर उन दोनों के बीच संबंध मैत्रीपूर्ण रहे हैं। हालांकि कभी-कभी सीमा विवाद होते हैं। बांग्लादेश की सीमा तीन ओर से भारत द्वारा आच्छादित है। ये दोनों देश सार्क, बिम्स्टेक, हिंद महासागर तटीय क्षेत्रीय सहयोग संघ और राष्ट्रकुल के सदस्य हैं। विशेष रूप से बांग्लादेश और पूर्व भारतीय राज्य जैसे पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा बंगाली भाषा बोलने वाले प्रांत हैं। बांग्लादेश भारत सीमा बांग्लादेश और भारत के बीच चलने वाली एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है जो बांग्लादेश के आठ विभागों और भारतीय राज्यों का सीमांकन करती है। बांग्लादेश और भारत चार हजार छियानवे किलोमीटर लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं, जो कि दुनिया की पांचवी सबसे लंबी सीमा है। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.